बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to our channel. आज का हमारा टॉपिक है Branches of Chemistry। तो chemistry को डिफरेंट ब्रांचेस में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले आ जाती है physical chemistry, organic chemistry, inorganic chemistry, analytical chemistry, biochemistry, nuclear chemistry, environmental chemistry और इंडस्ट्रियल chemistry। इन सबको हम लोग इन सबको हम लोग डिटेल में बात करेंगे वन बाय वन। तो आज हम लोग जो है physical chemistry के बारे में बात करेंगे, डिटेल में physical chemistry को एक्सप्लेन करेंगे। बोर्ड के पेपर में एक क्वेश्चन लाजमी आता है, किसी भी ब्रांच को एक्सप्लेन करना होता है या फिर किसी भी दो तीन ब्रांचेस पे शॉर्ट क्वेश्चंस पे नोट लिखना होता है। तो इससे पहले वीडियो में हम लोगों ने chemistry की इंट्रोडक्शन किया और आज chemistry की हिस्ट्री के बारे में पढ़ा और आज हम लोग जो है ब्रांचेस में जो है सबसे पहली ब्रांच को डिटेल में बात करेंगे जो कि है physical chemistry। Physical chemistry को की डेफिनेशन की बात करें तो physical chemistry की डेफिनेशन आती है the branch of chemistry that deal with the study of composition and physical properties of matter along with changes with them is called physical properties. ये वो ब्रांच है chemistry की जिसमें हम लोग स्टडी करते हैं मैटर की कंपोजिशन और physical प्रॉपर्टीज़ के बारे में और उनमें चेंजेस क्या आ रहे होते हैं उसके बारे में हम लोग स्टडी करते हैं, तो उसको कहते हैं ये क्या है, physical chemistry। कंपोजिशन मतलब जिससे मिल के बना हुआ है मैटर और उसकी जो प्रॉपर्टी है physical प्रॉपर्टीज़, physical अपीयरेंस है, जैसे कि कलर, शेप वगैरह आ जाते हैं, उसको बोलते हैं physical प्रॉपर्टीज़। मैटर की कंपोजिशन और physical प्रॉपर्टीज़ को आ, की स्टडी करते हैं और उनमें जो चेंजेस हो रहे होते हैं। फॉर example अगर कोई एक चीज़ है, फॉर example हमारे पास हाइड्रोजन है, उसके साथ हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन मिलके क्या बनाता है, वाटर। ये क्या है, मैटर की कंपोजिशन है। अब इनकी दोनों को आ, मिलाने से हमारे पास चेंजेस जो हुए हैं, अब जैसे हाइड्रोजन गैस है, जबकि हमारे पास वाटर जब मिलके बनता है तो वो क्या बन जाता है, ये क्या है, लिक्विड है। और इनकी में जो चेंजेस रोनुमा होते हैं उसकी स्टडी को हम लोग कहते हैं ये क्या है, ये physical chemistry है। अब physical chemistry का scope आ जाता है, scope of physical chemistry। तो सबसे पहले हमारे पास आ जाता है स्ट्रक्चर ऑफ एटम। तो एटम की स्ट्रक्चर के बारे में इसमें स्टडी करते हैं। जैसे कि हमें पता है एटम इज़ स्मॉलेस्ट पार्टिकल और इंडिविजिबल है। एटम की स्ट्रक्चर में आ जाता है हमारे पास एटम पे तीन फंडामेंटल पार्टिकल होते हैं, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं अराउंड द न्यूक्लियस और प्रोटॉन और जो हमारे पास आ जाते हैं न्यूट्रॉन और न्यूक्लियस में पाए जाते हैं। ये एटम की स्ट्रक्चर के बारे में हम लोग जो है स्टडी करते हैं physical chemistry पे। दूसरा आ जाता है हमारे पास फॉर्मेशन ऑफ मॉलिक्यूल्स, मींस के जब एटम या फिर हमारे पास मॉलिक्यूल्स कैसे बनते हैं, उसकी फॉर्मेशन के बारे में भी हम लोग स्टडी करते हैं किसमें, physical chemistry में। फॉर example हमारे पास जो है वाटर का मालिक्यूल है, तो वाटर के दो मालिक्यूल और ऑक्सीजन का एक मालिक्यूल मिलके हमारे पास क्या बनाता है, वाटर बना रहा होता है। तो ये जो है इसकी फॉर्मेशन है मालिक्यूल की। मालिक्यूल की फॉर्मेशन के बारे में भी हम लोग स्टडी करते हैं किसमें, physical chemistry में, जैसे कि आपको पिक्चर में नज़र आ रहा है। थर्ड हमारे पास आ जाता है इसका scope behaviour of gases. Means कि बिहेवियर ऑफ गैसेस क्या है, गैसेस का बिहेवियर क्या है, लिक्विड गैसेस हैं या फिर सॉलिड गैसेस हैं हमारे पास, उस पर भी हम लोग जो है किस पे बेस करती है, वो भी physical chemistry पे बेस करती है। अब आ, हमारे पास नेक्स्ट आ जाता है इफ़ेक्ट ऑफ टेम्परेचर। तो टेम्परेचर पे का क्या इफ़ेक्ट है, मैटर की कंपोजिशन और जो है फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ को क्या चेंज करता है टेम्परेचर, तो उसके बारे में भी हम लोग physical chemistry में स्टडी करते हैं। जैसे कि फॉर example हमारे पास वाटर है, रूम टेम्परेचर पे उसकी क्या क्या होता है, रूम टेम्परेचर पे वो लिक्विड होता है, जबकि हम लोग जब उसको हीट अप करते हैं, टेम्परेचर को इंक्रीज़ करते हैं, तो वो किसकी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, गैसेस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। ये जो चेंजेस आ रहे होते हैं मैटर की कंपोजिशन और प्रॉपर्टीज़ पे, तो उसको हम लोग जो है physical chemistry में स्टडी करते हैं। तो फिर आज हमारा टॉपिक था physical chemistry. Physical chemistry हमारे पास क्या होती है, the branch of chemistry that deal with the study of composition and physical properties of matter in along changes with them. उनके जो चेंजेस आ रहे होते हैं फिज़िकल प्रॉपर्टी और कंपोजिशन में, और जो हमारे पास फिज़िकल प्रॉपर्टी और कंपोजिशन है उसकी स्टडी को हम लोग क्या कहते हैं, physical chemistry. ये था हमारा आज का टॉपिक। हम लोग जो है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को लाइक कर लें, शेयर कर लें और सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।